आज के इस वीडियो में हमें पांचवें पाठ के महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, प्रत्येक पाठ के अंत में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु दिए होते हैं और ये महत्वपूर्ण बिंदु पूरे पाठ की समरी है, पूरे पाठ में जो इम्पोर्टेंट बातें हैं उनका सार है। तो यहाँ हमें बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आपके बोर्ड परीक्षा के जो प्रश्न पत्र हैं उनमें पूरे पाठ में से कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो पहले हम महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझेंगे और आगे के जो वीडियो हैं उनमें हम इस पाठ के प्रश्न उत्तरों को समझेंगे जो कि पाठ के अंत में दिए गए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। महत्वपूर्ण बिंदुओं में पहला बिंदु कि आर्हेनियस के अनुसार जो पदार्थ जलीय विलयन में H plus आयन यानी कि हाइड्रोजन आयन देते हैं अम्ल कहलाते हैं, तथा जो OH आयन हाइड्रोनियम आयन देते हैं वो क्षार कहलाते हैं। देखिएगा, अम्ल और क्षार यानी कि अपना जो चैप्टर है उसके शुरू में अम्ल और क्षार के बारे में दिया गया है। तो अम्ल तो आप सभी जानते हैं, ऐसे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं वो अम्ल होते हैं, और क्षार ऐसे पदार्थ हैं जो स्वाद में कड़वे होते हैं। ये तो स्वाद के अनुसार बात हुई। फिर जो वैज्ञानिक हैं उन वैज्ञानिकों ने अपने अपने अनुसार समय समय पर परिभाषाएं दी हैं और वैज्ञानिकों ने उनमें सुधार किया है। तो देखिए, अपने सिलेबस में दसवीं कक्षा में तीन वैज्ञानिकों ने अम्ल क्षार की परिभाषा दी है, जिनमें सबसे पहले पढ़ेंगे आर्हेनियस के अनुसार, दूसरे पॉइंट में पढ़ेंगे ब्रास्टेंट लोरी के अनुसार, तीसरे पॉइंट में पढ़ेंगे लुईस के अनुसार। ये जो तीन वैज्ञानिक हैं, इन तीनों वैज्ञानिकों में से एक वैज्ञानिक का क्वेश्चन अपने सिलेबस में आ सकता है दो नंबर का, क्योंकि ये पार्ट चार नंबर का है और इसमें टू प्लस टू चार नंबर का एक प्रश्न पूछा जाना है। तो दो नंबर का प्रश्न हमें हमारे ये जो वैज्ञानिक हैं इनके अनुसार अम्ल क्षार की परिभाषा का क्वेश्चन आता है, और यहाँ हमें एक नंबर की इसकी परिभाषा को और एक नंबर इसके जो उदाहरण है, जो अभिक्रिया है, उसको अपन समझेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करें अपन ओरेनियस के अनुसार कि आरेनियस ने बताया कि जो पदार्थ जलीय विलयन में यानी कि पानी में घोलने पर, ऐसे पदार्थ जिनको पानी में घोला जाए और वो H प्लस आयन दे दें, यानी कि हाइड्रोजन आयन, हाइड्रोजन धनायन, प्लस का मतलब धनायन है, H प्लस आयन देते हैं वो तो अम्ल कहलाएंगे, और जो पदार्थ जल में घोलने पर OH आयन, OH माइनस यानी कि ऋणायन देते हैं वो क्षार कहलाते हैं।
ये तो परिभाषा हुई, परंतु हमने ये बताया यहाँ दो नंबर का जब क्वेश्चन आएगा तो हमें परिभाषा के साथ में इसका उदाहरण लिखना बहुत जरूरी है, क्योंकि science में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक तो उसका एग्जाम्पल और दूसरा उसका डायग्राम। तो देखते हैं अपन यहाँ इसका जो ये रही देखो अपने परिभाषाएं, यहाँ देखिएगा ये परिभाषाएं जो वैज्ञानिकों के अनुसार है, पहले आर्हेनियस के अनुसार, यानी कि जो पदार्थ जलीय विलयन में अपघटित होकर, अपघटित का मतलब टूट जाएंगे, H प्लस आयन देते हैं वो अम्ल कहलाते हैं। जो पदार्थ जलीय विलयन में अपघटित होकर टूटकर हाइड्रोक्सिल आयन यानी कि OH माइनस आयन, इसको हाइड्रोक्सिल आयन कहते हैं, OH माइनस को, वे क्षार कहलाते हैं। तो अपन बात करेंगे इसके उदाहरण की। तो यहाँ एग्जाम्पल में अपन एक एग्जाम्पल तो लेंगे अम्ल का, ठीक है, जैसे HCl है, ये पदार्थ जलीय विलयन, यहाँ AQ लिखा है, AQ का मतलब है एक्वेटिल, एक्वेटिक यानी कि जलीय, तो यहाँ जलीय विलयन है इसका, HCl को पानी में घोला अपन ने हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को, तो H प्लस आयन दे दिया इसने, जो H प्लस देता है वो क्या होता है, अम्ल, तो ये क्या है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है। ये तो अम्ल का उदाहरण हो गया। ठीक इसी प्रकार से हम क्षार का एग्जाम्पल लिखेंगे। जैसे मान लीजिए आप पोटेशियम हाइड्रोक्साइड अपने ये ले लिया कि ऐसे पदार्थ जो जलीय विलयन में इसको पानी में घोला, AQ लिखा है, और जो OH आयन दे, हाइड्रोनियम आयन देते हैं, वो क्या कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं। तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड क्या एक प्रकार का क्षार है, ये क्षार का उदाहरण है। तो हमें ये दोनों इसके एग्जाम्पल जो हैं ये लिखने बहुत ही जरूरी हैं, तभी हम पूरे अंक ले पाएंगे। चलिए फिर आगे बात करते हैं। अगला जो पॉइंट है वो है ब्रास्टेंट एवं लोरी। ये दो अलग अलग वैज्ञानिक हैं, ब्रांस्टेट अलग है और लोरी अलग है। इन दोनों ने साथ साथ काम किया और उन्होंने बताया कि ऐसे पदार्थ जो प्रोटॉन दाता हैं, दाता का मतलब देते हैं, जो प्रोटॉन देते हैं वो तो अम्ल कहलाएंगे, और जो प्रोटॉन ग्रहण करते हैं, प्रोटॉन लेते हैं, वो क्षार कहलाते हैं। तो देखिए यहाँ प्रोटॉन का मतलब जो है वो H प्लस आयन से ही है, यानी कि जो H प्लस आयन देंगे, ठीक है, वो तो अम्ल। तो देखिए आप इसको थोड़ा सा याद रख सकते हो कि ओरेनियस ने क्या बताया था कि जो H प्लस आयन देते हैं वो अम्ल कहलाते हैं। H प्लस ही क्या होता है, प्रोटॉन। तो यहाँ क्या नाम हुआ कि प्रोटॉन दाता, यानी कि जो H प्लस आयन देते हैं वो अम्ल, या फिर ऐसे बोल दें जो प्रोटॉन देते हैं वो अम्ल कहलाएंगे, और जो प्रोटॉन ग्रहण करेंगे वो क्षार कहलाएंगे। तो हमें यहाँ पर ये परिभाषा लिखनी है और ठीक वैसे ही हमें इनका ये जो रिएक्शन, इसकी जो उदाहरण है उनको लिखना है। तो देखते हैं अपन प्रोटॉन के इसके ब्रोस्टेंट लोरी के अनुसार। ये रहा ब्रोस्टेंट लोरी। ब्रोस्टेंट लोरी जो है उसकी संकल्पना क्या है कि जो अनुसार जो पदार्थ अम्ल है, ऐसे पदार्थ जो प्रोटॉन दाता है, क्षार प्रोटॉन ग्राही होते हैं। तो यहाँ अपने एग्जाम्पल नीचे दिया गया है, ये रहा एच टू ओ प्रोटॉन दाता है तो यहाँ ये अम्ल की भांति काम कर रहा है और ये प्रोटॉन ग्राही है, अमोनिया एन एस थ्री एक हाइड्रोजन ले लिया इसने एन एस फोर हो गया तो ये क्षार की भांति काम करता है। इसी प्रकार से हम एग्जाम्पल और ले सकते हैं, जैसे एच सी एल है, ये प्रोटॉन दाता है क्योंकि ये अम्ल है, और एच टू ओ ये प्रोटॉन लेता है, ग्राही है, एच थ्री ओ बन गया, तो यहाँ पर ये क्षार की भांति काम करता है। तो ये हमने दूसरा समझा। अब अपने आगे देखते हैं, तीसरा जो पॉइंट है वो है लुईस के अनुसार। ये रहा लुईस। लुईस के अनुसार इलेक्ट्रॉन दाता तो क्षार है और इलेक्ट्रॉन ग्राही अम्ल कहलाते हैं। ठीक है, देखिए प्रोटॉन दाता, प्रोटॉन का उल्टा कर दीजिए, क्योंकि प्रोटॉन तो होता है धनायन प्लस वाला और इलेक्ट्रॉन क्या होता है ऋणायन माइनस वाला। तो जो प्रोटॉन देता है वो अम्ल है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन लेगा वो अम्ल होगा। प्रोटॉन का उल्टा क्या होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन धनायन, इलेक्ट्रॉन ऋणायन। ठीक है, याद करने का तरीका बता रहा हूं मैं। तो प्रोटॉन जो है वो तो धनायन होता है और इलेक्ट्रॉन ऋणायन होता है। तो प्रोटॉन जो देते हैं वो तो अम्ल होते हैं, उसी प्रकार से इलेक्ट्रॉन जो लेते हैं वो अम्ल होते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन देते हैं वो क्षार होते हैं। तो लुईस के अनुसार भी आपको ये परिभाषा याद रखनी है। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो अपन देखें ध्यान से, देखिएगा आगे। ये रहा लुईस के अनुसार, लुईस के अनुसार जो संकल्पना है वो ये है कि अम्ल वे पदार्थ है जो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करते हैं, युग्म मानी जोड़ा ग्रहण करने वाले तो अम्ल हैं, और क्षार वे पदार्थ हैं जो इलेक्ट्रॉन युग्म को त्यागते हैं, त्यागने का मतलब किसी दूसरे को दे देते हैं। तो यहाँ इसका जो एग्जाम्पल है वो देखिए, आपको ये एक एग्जाम्पल लिखना है, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। यहाँ बी एफ थ्री है, ये अम्ल है, और एन एस थ्री ये क्षार है। अब आपको कहोगे कैसे पता चला कि अम्ल ये क्षार है? अमोनिया जो है एन एस थ्री ये अमोनिया है, इसके पास आपको दो ये डॉट डॉट दिख रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन युग्म है, ये एक इलेक्ट्रॉन और ये एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो इसे अपन युग्म या जोड़ा कहेंगे, इलेक्ट्रॉन का जोड़ा या युग्म है इसके पास। तो ये क्या करेगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन जो है ये इस बी एफ थ्री को दे देगा। तो ये इलेक्ट्रॉन देने वाला है, देने वाले को क्या कहते हैं, क्षार। देखो ये लिखा हुआ पदार्थ जो इलेक्ट्रॉन देते हैं या त्यागते हैं वो तो क्षार कहलाते हैं, और ये लेने वाला है, लेने वाला बी एफ थ्री ये अम्ल कहलाएगा। जो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करते हैं या लेते हैं वो अम्ल कहलाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर ये दो इलेक्ट्रॉन इसके पास थे, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से यहाँ इसकी तरफ ही जाते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। ये निशान जो लगा है एरो का इधर, इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन यहाँ से इधर जा रहे हैं। तो इस प्रकार से हमें यहाँ पर ये जो तीन वैज्ञानिकों की जो अलग अलग परिभाषाएं हैं, तो तीनों परिभाषाओं के बारे में हमने यहाँ समझा और इनके जो एग्जाम्पल्स हैं उनको देखा। अब आगे अपन बात करते हैं चौथे पॉइंट पर। चौथे पॉइंट में है अम्ल नीले लिटमस को लाल तथा क्षार लाल लिटमस को नीला कर देते हैं।
देखिए अम्ल और क्षार के अंदर मैंने पहले भी बताया था कि एक अंतर का प्रश्न बनता है और ये अंतर का जो प्रश्न है अम्ल क्षार में कोई दो अंतर लिखिए, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अंतर का क्वेश्चन जब भी होता है तो उसके लिए हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी, अम्ल के बारे में लिखेंगे और दूसरी साइड में अपने क्षार के बारे में लिखेंगे। तो इस प्रकार से हमें पॉइंट बना करके लिखना है कि अम्ल क्या करते हैं, नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, यानी कि अम्ल जो है ये नीले को लाल कर देते हैं। किसको? लिटमस पेपर को। लिटमस क्या एक कागज होता है, एक पेपर होता है, जो कि अगर नीले रंग का है, अगर नीले रंग का लिटमस अपन डुबोएँगे इसमें अम्ल के अंदर, तो वो कैसा हो जाएगा? वो लाल हो जाएगा, ठीक है। और अगर लाल लिटमस को अपन डुबोएँगे किसमें? क्षार में, तो वो कैसा हो जाएगा? वो नीला हो जाएगा, ठीक है। तो आप एक याद कर लीजिए, अम्ल क्या कर देते हैं? नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। इसके एक ट्रिक है याद करने की, ए यानी कि अम्ल नीले को लाल कर देते हैं, तो याद कर लो ए नील, अनिल, अम्ल नीले को लाल कर देते हैं। दूसरा बच गया क्षार, उसका उल्टा कर दो बस, क्षार क्या करेंगे? लाल को नीला कर देंगे। तो ये अंतर के हिसाब से भी क्वेश्चन बन सकता है। और दूसरा ये लिटमस पेपर का जो प्रश्न है, ये इसका पूछा जा सकता है कि नीले लिटमस को लाल में कौन बदलता है, लाल को नीले में कौन बदलता है, वो भी हमें याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, अम्ल और क्षार की अभिक्रिया से लवण तथा जल बनते हैं। देखिए ये पांचवा जो पॉइंट है ये इस पार्ट के अंदर ही कम से कम तीन चार बार आ गया है। ये पांचवा पॉइंट इस पार्ट में तीन चार बार पूछा गया है। और अगला अपन जो पार्ट पढ़ेंगे छह का पार्ट रासायनिक अभिक्रियाओं वाला, तो वहां पर भी ये लाइन दोबारा अपन को पढ़ने को मिलेगी कि अम्ल और क्षार जब आपस में क्रिया करते हैं, दोनों एक अम्ल और एक क्षार दोनों आपस में विक्रिया करते हैं तो लवण और जल बनता है, इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? उदासीनीकरण अभिक्रिया। तो देखिए इसको देखते हैं अपन अपने बुक के अंदर कहाँ है पाठ में, जो पहला ही पाठ, पाठ का जो पहला पेज है इसमें देखिए यहाँ ये लिखा हुआ, ये रहा अम्ल और क्षार की क्रिया से लवण और जल बनते हैं। अम्ल ये रहा एच सी एल, एन ए ओ एच क्या क्षार है। अब देखो ये तो आपको याद करने ही पड़ेंगे, पांच अम्लों के नाम और पांच क्षार के नाम। ये आप कॉपी में लिख के अलग याद कर लीजिए कि अम्ल कौन कौन से हैं, जैसे एच टू एस ओ फोर है, ठीक है, अपना ये एच एन ओ थ्री है, नाइट्रिक अम्ल है, तो ये अम्ल है, कार्बोक्सिलिक अम्ल है, क्षार N A O H, potassium hydroxide, ठीक है। ऐसे ही आपको पांच क्षारों को नाम याद करने हैं। तो अम्ल और क्षार जब आपस में क्रिया करते हैं तो लवण, ये एन ए सी एल क्या है, ये लवण है, ठीक है, लवण बन गया और साथ में जल बनता है। यह क्रिया उदासीनीकरण क्रिया कहलाती है और ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, यानी कि इसमें ऊष्मा निकलती है, यानी कि प्लस में यहाँ क्या लिख देंगे अपन, ऊष्मा, यहाँ पर इसमें उष्मा मुक्त होती है, उष्मा निकलती है। तो ये उदासीनीकरण अभिक्रिया का जो क्वेश्चन है ये अपने इस पार्ट में बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, दो नंबर का, और इसमें रिएक्शन लिखनी बहुत जरूरी है अपन को, ठीक है। ये अभिक्रिया जो है इसके लिए अपन को अभिक्रिया लिखनी जरूरी है, क्योंकि दो नंबर का क्वेश्चन आएगा, एक नंबर का इसकी परिभाषा का और एक नंबर इसके अभिक्रिया का मिलेगा। नेक्स्ट छठा पॉइंट, ये भी इस पार्ट के पहले पेज पर ही है। लवण, ये जो लवण बनता है ना, इस लवण की बात कर रहा है कि क्रिस्टल में, लवण के जो क्रिस्टल होते हैं उन क्रिस्टल के अंदर कभी-कभी जल पाया जाता है, पानी पाया जाता है, और उस पानी को अपन क्रिस्टलीय जल कहेंगे, ठीक है। तो क्रिस्टलीय जल क्या है, इसके दो उदाहरण दीजिए। इस प्रकार से बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो क्रिस्टलीय जल क्या है, यानी कि लवण के क्रिस्टल में जो जल पाया जाता है उसे क्रिस्टल जल कहते हैं। अब इसके दो एग्जाम्पल, तो देखिए एग्जाम्पल आपको मैं बता दूं, क्रिस्टलीय जल के जो एग्जाम्पल हैं ये आपको ये, ये रहा यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है। यानी कि क्रिस्टल में उनके साथ क्रिस्टल जल भी उपस्थित होता है, और लवण के साथ में इकाई सूत्र को लिखने के लिए जल के अणुओं को जो निश्चित संख्या जुड़ी होती है उसे क्रिस्टल जल कहते हैं। जैसे Na2CO3 है, सोडियम कार्बोनेट, इसके साथ में 10 अणु जल के जुड़े हैं, तो ये 10 अणु ये फिक्स हैं, जल के 10 अणु टेन एच टू ओ, तो ये क्रिस्टलीय जल है, क्रिस्टलीय वाटर है। इसी प्रकार से यहाँ पर दो एग्जाम्पल पूछे गए हैं, तो आप अपन ये एग्जाम्पल लिख सकते हैं या फिर जिप्सम का एग्जाम्पल लिख दो, ये रहा gypsum C S O four two S two O, जल के दो अणु जुड़े हुए हैं। या फिर फिटकरी का एग्जाम्पल लिख दो, K two S O four, L two S O four three, twenty four S two O, इसमें जल के 24 अणु जुड़े हुए हैं। फिटकरी का एक बार परीक्षा में क्वेश्चन सीधा पूछा गया था, फिटकरी का सूत्र लिखिए, या फिटकरी में कितने जल के अणु पाए जाते हैं, क्रिस्टलीय जल के अणु 24 होते हैं। तो ये आपको इनके एग्जाम्पल जो है वो याद करने बहुत जरूरी हैं। परीक्षा में जब पूछा जाएगा क्रिस्टलीय जल क्या है और किन्हीं दो पदार्थों के नाम लिखिए जिसमें क्रिस्टलीय जल पाया जाता है, तो आपको यहाँ से इसका आंसर लिखना है। इस प्रकार से अपने छह पॉइंट हुए, अपन 12 पॉइंट जो महत्वपूर्ण है वो पढ़ेंगे। तो चलिए अपन चलते हैं सातवें पॉइंट के ऊपर। सातवां पॉइंट है अम्ल एवं क्षार की सामर्थ्य पीएच से मापी जाती है। पीएच का मतलब है यानी कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता। पीएच का मतलब क्या है? हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, ठीक है। पी का मतलब क्या है यहाँ? पोटेंस है, पोटेंस यानी पुषांश, जिसको शक्ति कहते हैं अपन, पावर कहते हैं। तो यह हाइड्रोजन आयन की पावर एक प्रकार से सांद्रता उसकी शक्ति है। हाइड्रोजन आयन जितने ज्यादा होंगे पदार्थ उतना ही अम्लीय होगा, हाइड्रोजन आयन कम होंगे पदार्थ धीरे धीरे उसकी अम्लता कम होती चली जाएगी और क्षारीय होता चला जाएगा। अगला पॉइंट है हाइड्रोजन आयन की सांद्रता यानी कि H प्लस आयन का ऋणात्मक लोगरिथम पीएच कहलाता है। ये इसकी परिभाषा है, यानी कि पीएच किसे कहते हैं। तो यहाँ देखिए अपने पीएच के लिए जो लोगरिथम वाली जो बात कर रहा है उसको अपन समझें तो आपको ये रहा इसमें हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता का ऋणात्मक लॉगरिथम लघुगुणक पीएच कहलाता है। ये H प्लस आयन, ठीक है ना, पीएच, ये पीएच बराबर क्या है, H प्लस आयन, और ये माइनस का निशान लगा है यानी कि ऋणात्मक, ये रहा ऋणात्मक, ठीक है, ये हाइड्रोजन आयन की सांद्रता हो गई ये वाली, और ये ऋणात्मक हो गया, लॉगरिथम यानी कि लॉग, ठीक है, इसको लॉगरिथम कहते हैं, लॉग को या लघुगुणक कहते हैं। तो ये ही इसकी परिभाषा है पीएच की कि हाइड्रोजन आयन के ऋणात्मक लॉगरिथम को ही पीएच कहते हैं। ये आपको लिखना है इसके साथ में, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं अगले पॉइंट में। अगले पॉइंट में है विलयन की पीएच सात होने पर उदासीन। ये याद रखिएगा भाई कि जिस विलयन की पीएच सात है वो उदासीन है, सात से कम होने पर अम्लीय होगा, सात से अधिक होने पर क्षारीय होगा, ठीक है। तो ये अम्लता और क्षारता का जो क्वेश्चन है वो पीएच से आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट है दैनिक जीवन में कई सारे यौगिक काम में आते हैं। देखो ये जो दसवां पॉइंट है ना, इसमें आपके बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है और कंफर्म है, यहाँ से एक क्वेश्चन पक्का आएगा आपके बोर्ड परीक्षा में। दैनिक जीवन में यौगिक जो है कौन कौन से, जैसे NaCl नमक है, ठीक है, नमक को बोलते हैं अपन NaCl नमक जो घरों में अपन खाने में काम में लेते हैं, ये वही नमक है दोस्त, जिसका अपन नाम क्या है, सोडियम क्लोराइड। दूसरा है NaHCO3, इसको अपन खाने का सोडा भी कहते हैं या बेकिंग सोडा भी कहते हैं, ठीक है। तीसरा है Na2CO3 10H2O, देखिए यहाँ पर भी क्रिस्टलाइजर ये रहा दस जल के अणु जो है, ये जो Na2CO3 है धावन सोडा है, धावन सोडा यानी कि कपड़े धोने का सोडा, वॉशिंग पाउडर भी कहते हैं इसको, ठीक है। इसी प्रकार से CaOCl2 दैनिक जीवन में उपयोगी, यहाँ पर ये CaOCl2 क्या है, विरंजक चूर्ण है, विरंजक चूर्ण को अपन ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं, ठीक है, जो कि रंग उड़ाने के काम आता है। और यहाँ दे रखा है CaSO4 half H2O, जल के अणु कितने हैं, आधे जल के अणु होते हैं, ठीक है, आधा जल का अणु होता है। ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसको अपन शॉर्ट में POP भी कहते हैं, जो हड्डियां टूट जाती है तो उनको जोड़ने वाला जो पाउडर होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये उसी का सूत्र है। तो इस प्रकार से इनमें से कोई भी एक महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, इनका नाम, इनका लोकल नेम और इनके उपयोग, ठीक है, वो अपन को याद रखना है। और पाठ के सबसे एंड में है साबुन और अपमार्जक। साबुन अपन जो नहाने के कपड़े धोने के साबुन जो काम में लेते हैं वही साबुन है। अपमार्जक होते हैं डिटर्जेंट, सर्फ वगैरह जो आते हैं जिससे अपन कपड़े धोते हैं, उनकी बात चल रही है, ठीक है। ये सफाई का काम करते हैं और इनका निर्माण भिन्न भिन्न प्रकार से होता है। साबुन किससे बनते हैं वो सारी प्रोसेस अपने पिछले वीडियो के अंदर समझा रखी है, वो आपको समझ रही है पूरी, ठीक है। और अपमार्जक कैसे बनते हैं वो भी वहां मैंने वीडियो बता रखा है, उसको देखिएगा पिछले वीडियो को।
और अंत में जो पाठ के अंत में पॉइंट है वो है मिसेल अणु का निर्माण, सफ़ाई का कार्य करता है। देखिए यहाँ डायग्राम में आपको दिख रहा है मिसेल, है ना, ये मिसेल अणु है। यहाँ बीच में जो तेल या चिकनाई जो मैल है वो है, और चारों तरफ़ इसके यहाँ ये जो इसके दो सिरे हैं, ध्रुवीय सिरा और अध्रुवीय सिरा, इसका हेड और इसकी टेल, इस प्रकार से चिकनाई को चारों तरफ़ से घेर लेती हैं और जल के अंदर घोल करके एक अवक्षेप बनाती हैं, जिससे कपड़ों से मैल अलग हो जाता है, कपड़े साफ़ हो जाते हैं। तो ये मिसेल की संरचना जो है ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम के अंदर मिसेल संरचना का चित्र आ सकता है, एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मिसेल की अणु संरचना को समझाइए और इसका चित्र बनाइए। तो यहाँ हमने इस पाठ के जो बारह महत्वपूर्ण क्वेश्चन, महत्वपूर्ण बिंदु थे, पॉइंट थे, उन सबको ध्यान से समझा। और आगे के वीडियो में हम इस पाठ के जो बहुचयनात्मक प्रश्न है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, और साथ में ही जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है यानी कि छोटे प्रश्न है उनको भी समझेंगे। और इस पाठ में हमें इसके जो लघुत्तरात्मक प्रश्न है उनको भी समझेंगे, क्योंकि यहाँ इस पाठ में से चार नंबर का क्वेश्चन बनना है जो कि टू प्लस टू में से आएगा। तो यहाँ हमें चार नंबर के हिसाब से यहाँ इस पाठ को तैयार करना है। ठीक है, धन्यवाद।